दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि झारखंड बोर्ड मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 को झारखंड सरकार द्वारा कैंसिल कर दी गई है। अब जो है सभी छात्रों को सिर्फ रिजल्ट का इंतजार है, लेकिन ये भी मन में डाउट है कि परीक्षा तो नहीं हुआ तो रिजल्ट कैसे बनेगा, अगर रिजल्ट आया भी तो किसको कितने मार्क्स मिलेंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किसको कितने मार्क्स मिलेंगे, क्या है रिजल्ट का फॉर्मूला, स्कूल से कितने अंक, किसको कितने अंक मिलेंगे, थ्योरी पेपर से कितने अंक जैक देगा, प्रैक्टिकल परीक्षा होगी कि नहीं होगी, रिजल्ट कब तक घोषित होगी, पूरी जानकारी इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे ऊपर में लिखा हुआ है कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट रिजल्ट की तैयारी को लेकर हुई वर्चुअल बैठक। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, jac board बोल रहा है कि aantarik mulyankan 30 जून तक किया जाएगा। aantarik mulyankan 30 जून तक किया जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की मैट्रिक और इंटरमीडिएट का रिजल्ट तैयार करने के लिए इंटरनल असेसमेंट की प्रक्रिया अगले सप्ताह शुरू हो जाएगी। ठीक है, रिजल्ट तैयार करने के लिए इंटरनल असेसमेंट की प्रक्रिया अगले सप्ताह शुरू हो जाएगी। 30 जून तक सभी स्कूलों को इंटरनल असेसमेंट की प्रक्रिया पूरी करनी होगी। jac board ने जो है 30 जून तक टाइम दिया है। 30 जून तक जो है सभी स्कूलों को इंटरनल असेसमेंट की प्रक्रिया पूरी करनी होगी। जैक इसके लिए, जैक यानी कि Jharkhand academic council jac board इसके लिए एक पोर्टल भी तैयार कर रहा है जिसमें स्कूलों को इंटरनल असेसमेंट और प्रैक्टिकल का नंबर जो है वहां पर अपलोड करना होगा। इसको लेकर अगले सप्ताह जैक की ओर से गाइडलाइन जारी कर दी जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों 30 जून तक जो है आप लोगों का मूल्यांकन जो है, aantarik mulyankan जो है कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जो है जल्द से जल्द आप लोगों का रिजल्ट जो है घोषित कर दिया जाएगा। अब अब जो है सबके माइंड में ये डाउट है कि परीक्षा तो नहीं हुआ तो रिजल्ट कैसे बनेगा, अगर रिजल्ट आया भी तो किसको कितना मार्क्स मिलेगा। ठीक है, तो इसको लेकर, ठीक है, इस, इसको लेकर jac board ने जो है एक रिजल्ट का formula जो है तैयार किया है। ठीक है, उसी के आधार पर जो है सबको मार्क्स मिलेगा। देखिए दोस्तों, इस formula को देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऑब्जेक्टिव में जितने प्रतिशत नंबर मिले थे मैट्रिक और इंटर में उतना ही मिलेगा। साफ साफ लिखा हुआ है कि ऑब्जेक्टिव में जितने प्रतिशत नंबर मिले थे मैट्रिक और इंटर में उतना ही मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर पिछले साल का बात किया जा रहा है, कक्षा नौवीं और कक्षा ग्यारहवीं का बात किया जा रहा है। पिछले साल में आप जो कक्षा नौवीं में एग्जाम दिए थे उसमें आपको कितना मार्क्स मिला था, ठीक है, उतना ही मार्क्स इस बार जो है मैट्रिक में आपको मिलने वाला है। और अगर इंटर का बात करें, ठीक है, जिस विद्यार्थी को कक्षा ग्यारहवीं में जितना मार्क्स मिला था उतना ही मार्क्स इस बार जो है इंटर में मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर पिछले साल का बात किया गया है नौवीं और ग्यारहवीं में। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर बोला गया है कि कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं में 40-40 अंक के पांच विषयों के ऑब्जेक्टिव यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है पूछे गए थे। 40-40 वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे गए थे। ठीक है, पिछले साल का यहाँ पर बात किया जा रहा है कक्षा नौवीं और कक्षा ग्यारहवीं में। ठीक है, पांचों विषयों का 10-10 जो है दस दस अंक जो है इंटरनल असेसमेंट में देना था, ठीक है। अब मैट्रिक और इंटरमीडिएट का रिजल्ट जो है कक्षा नौवीं और कक्षा ग्यारहवीं के चालीस चालीस अंक के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के जवाब के आधार पर तय किए जाएंगे, ठीक है। प्रश्नों के जवाब में जितने फीसदी अंक आपको मिले थे, ठीक है, पिछले साल में जितने फीसदी अंक आपको मिले थे उतने अंक ही इस बार जो है आपको थ्योरी में दिए जाएंगे, ठीक है, थ्योरी में। और थ्योरी का अंक कौन देगा? थ्योरी का अंक जो है दोस्तों jac board देगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए, थ्योरी का अंक निर्धारित करेगी जैक की कमेटी। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के लिए थ्योरी पेपर का अंक जैक की कमेटी निर्धारित करेगी। यह निर्धारण पिछले साल की नौवीं और ग्यारहवीं की जो ओ एम आर सीट पर हुई परीक्षा के आधार पर होगा। अगले दो तीन दिनों में कमेटी का निर्धारण कर लिया जाएगा, ठीक है। इसमें जैक के साथ साथ बाहर के भी सदस्य रह सकते हैं, ठीक है। तो जैक के पास जो है आपको आपका नंबर है, उसके पास आपको कितना जो कितना मार्क्स मिला था वो सब जो है उसके पास जो है रिकॉर्ड है, और उसी के आधार पर जो है इस बार भी आपको उतना ही अंक मिलने वाला है थ्योरी पेपर में। और प्रैक्टिकल का अगर बात करें, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि जैक की ओर से। और एक बात यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ, देखिए जैसे कि अगर यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है कि अगर हिंदी में 40 अंक के प्रश्न के जवाब में किसी छात्र को 25 अंक मिले थे, 40 में 25 मिले थे, तो इस बार मैट्रिक और इंटर में 80 में 50 मिल सकेंगे, ठीक है। 40 में अगर 25 मिले थे तो 80 में कितना, 50, ठीक है, 50 मिलेगा। और साइंस का अगर बात करें, साइंस में 40 में अगर किसी को 20 मिले थे तो इस बार 70 में 35 मिलेगा, ठीक है, 70 में कितना मिलेगा, 35 मिलेगा। यानी कि जितने प्रतिशत जितने प्रतिशत अंक पिछले बार आपको मिले थे उतने ही अंक इस बार जो है आप लोगों को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जैक की ओर से यहाँ पर बोला गया है कि जैक की ओर से इंटरनल असेसमेंट का मापदंड भेजे जाने के बाद उस आधार पर मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्र छात्राओं का aantarik mulyankan किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इंटरनल असेसमेंट में कक्षा नौवीं, ग्यारह, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं की क्लास में छात्र छात्राओं की उपस्थिति देखा जाएगा, ठीक है, हाजिरी देखा जाएगा, उपस्थिति, क्लास में उनकी परफॉर्मेंस देखा जाएगा और उनके व्यवहार देखा जाएगा, ठीक है, व्यवहार से लेकर ऑनलाइन हुई क्विज, ठीक है। लॉकडाउन के समय जो है आप लोगों का व्हाट्सएप ग्रुप में जो चल रहा था ऑनलाइन क्विज, ठीक है, उसमें उस क्विज में कौन कौन भाग लिया है कौन कौन नहीं वो भी देखा जाएगा, ठीक है। वह अन्य प्रतियोगिताओं की प्रतियोगिताओं में उनकी सहभागिता को देखा जाएगा, ठीक है। ये सब देखकर जो है आप लोगों के लिए वहां से 20 अंक मिलेंगे, ठीक है। इसके लिए कुल 20 अंकों में अलग अलग अंक निर्धारण निर्धारित जो है किए जाएंगे, ठीक है। किसको कितना अंक मिलेगा स्कूल से वो इसके ऊपर निर्भर करता है कि उपस्थिति के ऊपर निर्भर करता है, ठीक है, छात्राओं की उपस्थिति, क्लास में उनकी परफॉर्मेंस, उसके उनके व्यवहार, ठीक है, ये सब देखा जाएगा और ऑनलाइन क्विज, ठीक है, ये सब देखकर जो है 20 अंक वहां से आपको मिलने वाला है, ठीक है। इसके अलावा जो विद्यार्थी प्रैक्टिकल नहीं दिए दे पाए हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, जो परीक्षार्थी प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं दे पाए हैं उनके लिए इसका शेड्यूल जारी किया जाएगा। कोविड मानकों का पालन करते हुए प्रायोगिक परीक्षा ली जाएगी, यानी कि प्रैक्टिकल परीक्षा जो है होगा, ठीक है। जो जो एग्जाम नहीं दिए हैं प्रैक्टिकल परीक्षा उसको देना है इस बार, ठीक है। और जिन जिन स्कूलों में प्रैक्टिकल एग्जाम हो गया है वहां पर और एग्जाम नहीं होगा, और जहां पर नहीं हुआ है वहां एग्जाम होगा, ठीक है, प्रैक्टिकल परीक्षा होगा। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, इस प्रकार का कुछ भी, ठीक है, इस प्रकार का कुछ भी नोटिफिकेशन आएगा अगर jac board की तरफ से तो आप लोगों को इस चैनल द्वारा मिल जाएगा। आप लोग बस इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.